ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, घुटनों और जोड़ों में दर्द की समस्या हो तो मखाने को घी में भूनकर दूध के साथ खा लिया करें। नंबर दो, यदि लगातार खांसी आ रही हो तो एक चम्मच शहद में काली मिर्च मिलाकर सोते समय खा लिया करें, खांसी रुक जाएगी। नंबर तीन, दाल उबालने के बाद अक्सर इसका एक्स्ट्रा पानी बच जाता है जिसे महिलाएं फेंक देती हैं, लेकिन आप उसे फेंकने के बजाय आटे को गूंदने में इस्तेमाल करें। ऐसा करने से न्यूट्रिशन बरकरार रहता है। नंबर चार, चावल बनाते समय महिलाओं की एक शिकायत होती है कि इनके चावल चिपक जाते हैं, लेकिन आप चावल बनाते समय इसके पानी में एक चम्मच घी और कुछ बूंदे नींबू के रस के डालें। ऐसा करने से आपके चावल बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। नंबर पाँच, खाना बनाते समय ग्रेवी का स्वाद बढ़ाने के लिए प्याज भूनते समय इसमें आधा छोटा चम्मच चीनी डालें। दरअसल चीनी ग्रेवी को अच्छा रंग देगी और इससे स्वाद भी बढ़ जाएगा। नंबर छः, लौकी का कोफ्ता बनाने के लिए कद्दूकस करने के बाद जो पानी निकलता है इसको फेंकने के बजाय आटा गूंदने में इस्तेमाल करें। इससे पराठे स्वादिष्ट होने के साथ साथ काफ़ी टेस्टी भी बनेंगे। नंबर सात, बिना अंडे के फ्लफी केक बनाने के लिए आप हमेशा केक का बैटर दही के साथ बनाएं। ऐसा करने से आप बिल्कुल परफेक्ट केक बना पाएंगे। नंबर आठ, अगर महिलाओं को अपनी पलकें बड़ी करनी हो तो रोज़ाना सोने से पहले एरंडी के तेल को कुछ बूंदें नारियल के तेल में मिलाकर कॉटन टिप की मदद से अपने पलकों पर लगाएं। नंबर नौ, दूध के पाउडर में शहद और थोड़ा सा पानी मिलाकर चेहरे पर लगाने से त्वचा सफ़ेद और ग्लोइंग हो जाती है। इससे चेहरे की झुर्रियाँ भी चले जाएगी। नंबर दस, संतरे के रस में ग्लिसरीन मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे की रंगत निखरती है, साथ ही साथ दाग धब्बे भी गायब हो जाते हैं। नंबर ग्यारह, एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी में एक चम्मच ग्लिसरीन मिलाकर थोड़ा गुलाब जल मिलाएं। चेहरे पर बीस मिनट लगाकर रखें। चेहरे की रंगत बढ़ती है और चेहरा खूबसूरत नज़र आता है।
नंबर बारह, शैम्पू में एलोवेरा जेल मिलाकर बाल धोएं, इससे बाल चमकदार मुलायम होते हैं। इसके साथ ही डैंड्रफ की परेशानी भी दूर होती है। नंबर तेरह, यदि छोले भटूरे बना रहे हो तो भटूरे के आटे में थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिला दो तो भटूरे ज़्यादा फूले फूले बनेंगे। नंबर चौदह, सिगरेट की लत को छोड़ने के लिए आप दालचीनी के एक टुकड़े को थोड़ी देर के लिए चूसते हैं तो सिगरेट छोड़ने में मदद मिलेगी और सिगरेट की तलब भी नहीं होगी। नंबर पंद्रह, kitchen में अगर कॉकरोच और झिंगुर आते हैं तो बैरिक पाउडर छिड़कने से कॉकरोच और झिंगुर नहीं आएंगे। नंबर सोलह, रोज़ाना आधा चम्मच सौंफ खौलते पानी में डालकर दस मिनट के लिए छोड़ दें और ठंडा करके सौंफ का पानी पी लें, जिससे आपका लटका हुआ पेट अंदर चले जाएगा और कब्ज़ एसिडिटी भी नहीं होगी। नंबर सत्रह, गले की खराश के लिए और दर्द के लिए शहद का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद होता है। नंबर अट्ठारह, यदि आपको लगातार हिचकी आती है तो फ़ौरन थोड़ी सी चीनी खा लें। नंबर उन्नीस, पानी कम पीने की वजह से शरीर में कमज़ोरी महसूस होती है और जोड़ों का दर्द की समस्या भी होती है। नंबर बीस, रोज़ाना सोने से पहले एक गिलास गुनगुने पानी पीने से सांस की नाली खुलती है और खर्राटे नहीं आते। नंबर इक्कीस, खाना हमें सिर्फ स्वाद देखकर नहीं बल्कि सेहत को देखकर खाना चाहिए। धूप, ताज़ा हवा और साफ़ पानी, सादा खाना स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होता है। नंबर बाईस, हरे चीज़ों को देखने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। हरी घास पर चलने से सेहत बनी रहती है। नंबर तेईस, सर्दियों में चीकू का जूस पीने से शरीर गर्म रहता है और चीकू खून बढ़ाने में बेहद फ़ायदेमंद होता है और साथ ही आंखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर चौबीस, यदि किसी को सफ़ेद दाग की समस्या हो तो प्याज के बीज का पाउडर बना ले, इसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाकर नारियल तेल के साथ लेप बनाकर लगाएं। नंबर पच्चीस, बारिश के मौसम में वायरल इन्फेक्शन से बचना है तो उबले अंडे पर काली मिर्च डालकर ज़रूर खाएं।